Asthma की जो प्रॉब्लम है उसके बारे में आगे बढ़ते हुए हम जानते हैं कि ये किस एज ग्रुप में कॉमन होती है। यूजुअली हमने देखा है कि अगर किसी को asthma की प्रॉब्लम होती है तो मोस्टली जो है वो बचपन से ही शुरू हो जाती है। स्पेशली बचपन में जब बच्चा जो है फर्स्ट ईयर में होता है तो वीजी ब्रोंकाइटिस नाम से एक कंडीशन होती है जो बहुत ही कॉमन होती है इस एज ग्रुप में। ये वीजी ब्रोंकाइटिस जो होती है कई बार वायरल इन्फेक्शन से भी जो है वो ट्रिगर होती है, क्योंकि वो भी कई बार वीजिंग कॉज करते हैं हमारे बच्चों में। तो इसका काफ़ी सरल इलाज है, बच्चों को नेबुलाइजर के जरिए जो है ब्रोंकोडायलेटर्स दिए जाते हैं और अक्सर हमने देखा है कि टाइम के साथ-साथ जब बच्चा बड़ा होता जाता है तो ये प्रॉब्लम कई हद तक सॉल्व हो जाती है। लेकिन कुछ लोग जिनमें की प्रवृत्ति होती है asthma को डेवलप करने की, जिसमें कि कुछ जेनेटिक फैक्टर्स भी आते हैं, कुछ एनवायरमेंटल फैक्टर्स भी आते हैं, तो वो लोग परसिस्ट कर जाते हैं इस कंडीशन के साथ। और ऐसे में देखा गया है कि वीजी ब्रोंकाइटिस जो होता है बचपन में मेल्स में काफ़ी कॉमन होती है as compare to female child, और कई बार एडोलेसेंस में ये प्रॉब्लम कई हद तक घट जाती है और फिर से अपना जो है एक्टिव हो जाती है एडोलेसेंट एज के बाद। तो काफ़ी एपिसोडिक प्रॉब्लम जैसे मैंने कहा ये होती है। इसी तरीके से ये एपिसोड जो होता है ये एक डे से रिलेटेड हो सकता है, मंथ से रिलेटेड हो सकता है, या फिर ईयर से या फिर इयर्स ऑफ लाइफ से रिलेटेड हो सकता है।